कैसे हो आप लोग दोस्तों आप सब को पता है कि मार्केट खुल चुका है दीरे दीरे थोड़ी सी जॉब भी निकल रही है बर उससे भी आदा फ्रॉड आ चुका है अब दिमाग यह खराब होता है कि कौन सा फ्रॉड है कौन सा रियल है पहचाने कैसे ठीक है और आप सब को है कि आप कहीं पर भी हो आज के टाइम में इंटरनेट और जो डिश्टल मार्केटिंग है वो क्या कर देगी आपको कुछ आइडिया नहीं किस लेबल पर बहुत बड़ा चीज है अब इसमें क्या हो रहा है कि आज मेरे स्टुडेंट के उस रात कुछ बीता तो मैंने आ रहे हैं उसमें से कुछ ऐसे लोग हैं जो किसी कंपनी एक रेपूटेट कंपनी का नाम ले रहे हैं कि वहां पर ओपनिंग है नीचे अपना मोईल नेंबर अपना कॉंटेट दे रहे हैं आपको लगता है या हमको भी लगता है कि आ अची कंपनी है चलो अपलाई कर देत यहां पर आपका इंटर्व्यू कंड़क्ट होगा बुलाने के लिए वह आपको कॉल पर बुला ले रहे हैं कि यहां पर आपको बताते हैं कि इतना पैसे लगेगा और इतने पैसे में आपका अब प्रॉलम यह होती है कि अगर मुझे यहां से एक किलो मेटर बुला गया तो चलो एक बार इस्ट्वेंट लाइफ है घूमते टहलते चले जाएंगे वट एक स्थिटी पार करके आना है या फिर दस पंद्रा किलो मेटर भीस किलो मेटर पचीस किलो मेटर किराया कैप का कि एक स्कीव सुनाएं तो ऐसे में क्या होता है कि यह बहुत गलत हो जाता है तो अब इसको क्रॉस चेक कैसे करने कि यह जो ओपनिंग्स है यह जनुविन है कि नहीं तो इसके लिए मैं आपको एक स्वलोशन देता हूं तो कोई भी कंपनी है अगर मैं सब्स मैं कॉल कर रहा ह आपको कि यूनिक सिविल में, आपको opening से, अब हड़ आफ सर पुले बोल रहा हूं तैट मिंस यह एक्चली में ही company है, हड़ आपसर में ही company आपने देख रिया, मैंने address आपको दिया, कि इस address पे आपको आना है, तो क्रॉस चेक कैसे करना है, आप Company का नाम पूचा कि कौन स उसके बाद उस company का address गूगल कर लीजिए, means Google तो उस company का website सर्च कर लीजिए, website पर जाके आपको address तो मिली जाता है, website पर जो address है और जो आपको भेजा गया address है, अगर दोनों से में तभी उस address पर interview देने जाएए, अनिथा बिल्कुल भी मत जाएए उस company में interview देने के लिए, आ आप इस तरीके से बहुत इसली बचा सकते है खुद को, कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको पता ही नीचलता कैसे search करना है, तो मैं कई बार मुलता हूँ कि doubt lecture में आओ, free of course doubt lecture लेते हैं, जितने लोग मेरे से course लिए है, उनको उनके लिए भी फ्री है और जो भी मेरे subscriber है, सब क share कर सकते हैं, कि हाँ यार मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, तो doubt lecture में आओ, ये doubt lecture का मैं एक खा दे रहा हूँ, इस tip कैसे doubt lecture में आना है, just app खोलना है, batches में जाना है, और batches में जाने एक बाद वहां लिख देना है, unique talk, आ जाओगे, और वहां पर आप आगे बोल दुसारी, इस company करो कि उस company के services क्या क्या है, अगर services आप dual नहीं कर रहे हो, तो क्या होगा, कि वो पता नहीं कौन सी चीज की company है, और आपको बुला ले रहे हैं, कुछ ऐसी company होती है, कुछ ऐसे training institute, प्लस company होती है, जहां कि टेली कॉलर को commission मिलता है, आपकी visiting होनी चाहिए, आपकी visit को उनको इसे पहले ही सारा कुछ चेक कर लिया जाए, और visit करने वाद आपको बता यह को आप marketing वाले बंदे होते हैं, घुमा फिरा के घुमा फिरा के अपना product आप तक पहुचा देंगे, तो वो उकुल मिला के हुआ अपना loss ही, तो इसको भी सर्च करिए, क्यों company किस चीज का काम कर करती है, और requirement मेरी क्या है, अगर मुझे sketch up पे या 3ds max पे आपी stat pro पे बोला गया है, तो stat pro का मतलब है कि structure मुस company ने 2-3 project तो किया होंगे, website पे डाला होगा ओ प्रोजेट, cross check करके तब interview के लिए जाओ और नहीं तो fraud of us होगे, सबसे बड़ी चीज होती है, कई लोग तो state पा हो जाएगा इसका, मम्मी लोग क्या करती है, कि God को प्रेट करने लगती है, कि कैसे भी करके हो जाए, मेरे बेटे का वगरा वगरा आपको पता है, तो ऐसा नहों हो, इसके लिए cross check जरू करो, plus कभी भी interview के लिए अगर call आता है, तो उनको mail पर, बोलो कि आप mail पर हमें बता जरूर चेक करिए, चलिए hope आपको ये video काफी useful हो गया होगा, इसको share करना अपने juniors के साथ, क्योंकि जो लोग अभी ने ने आ रहे हैं, सबस्यादा उनका target वही होते है, क्योंकि ने लोगों को पता नहीं करता करना क्या है, hope हाज जाते है, थोड़ा भला कर दो के तो उप